आप लोगों ने फिल्मों या फिर नाग पंचमी के दिन नागू को दूद पीते हुए जरूर देखा होगा। लेकिन आपको बता दे कि साप दूद नहीं पीते। अब आप सोच रहे होंगे कि नाग पंचमी के दिन साप दूद कैसे पी जाते हैं। सपेरों द्वारा इन बिचारे बेजुबान सापों को पकड़ कर नाग पंचमी से पहले कई दिनों तक भूखा प्यासा रखा जाता है. फिर जब नाग पंचमी के दिन इन सापों को निकाला जाता है तो तब ये भूख, प्यास से त्रस्ट हो चुके होते हैं और दिहाइड होता है तो इसका मतलब है कि यह उनके लिए फायदे मंद नहीं बलकि नुक्सान दायक होता है और कई बार तो साप मर जाते हैं